हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सबका आपके अपने YouTube channel litigant view में स्वागत है। Chamanlal versus state of Himachal Pradesh case में सुप्रीम कोर्ट ने आज ही अपना आदेश पारित किया है और अपना आदेश पारित करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने मानसिक रूप से अक्षम लड़की के साथ बलात्कार के आरोपी व्यक्ति की सज़ा को बरकरार रखा। आज हम इस वीडियो में इसी केस को डिटेल में डिस्कस करेंगे कि ट्रायल कोर्ट ने क्या judgement दिया और अपील में हाई कोर्ट ने क्या judgement दिया और सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के किस judgement को बरकरार रखा। आज हम इस वीडियो में Chamanlal versus state of Himachal Pradesh case को डिटेल में डिस्कस करेंगे। इस केस में अभियुक्त चमनलाल को मुख्य रूप से ट्रायल कोर्ट ने एफआईआर कराने में देरी के आधार पर और इस आधार पर कि अभियोजन पक्ष यानी कि जो लड़की वाले हैं, लड़की का जो पक्ष है, वो परिणामों को समझने के लिए मानसिक रूप से सक्षम नहीं था कि ये क्या हो रहा है, इस आधार पर बरी कर दिया। इसके खिलाफ अपील हाई कोर्ट में डाली गई तो हाई कोर्ट ने रिकॉर्ड पर पूरे साक्ष्य को, पूरे एविडेंस को पुनः प्राप्त करने पर उच्च न्यायालय ने यह निष्कर्ष निकाला, यह कंक्लूजन निकाला कि जो अभियोजन पक्ष का आईक्यू है वो 62 था और यह हल्की मानसिक मंदता थी। इस आधार पर हाई कोर्ट ने उसे जो एक्यूज था चमन लाल, उसको सात साल के सश्रम कारावास और दस हज़ार रुपये के जुर्माने की सज़ा के साथ जुर्माने के भुगतान में डिफ़ॉल्ट होने पर, यानी कि अगर जुर्माने का भुगतान नहीं किया जाता तो अगले आगे छः महीने के कठोर कारावास तथा धारा तीन सौ छिहत्तर आईपीसी के तहत चार साल के कठोर कारावास और पाँच हज़ार रुपये के जुर्माने के साथ और जुर्माना के डिफ़ॉल्ट के रूप में धारा 506 आईपीसी के तहत आगे तीन महीने की सज़ा सुनाई। हिमाचल हाई कोर्ट से सज़ा होने पर एक्यूज्ड चमन लाल ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की। सुप्रीम कोर्ट ने सारे सबूतों पर गौर किया और गहनता से जाँच की। सो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने मानसिक रूप से अक्षम लड़की के साथ बलात्कार के आरोपी व्यक्ति की सज़ा को बरकरार रखा। और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि पीड़िता अच्छे और बुरे को समझने की स्थिति में नहीं थी। पीठ ने उच्च न्यायालय के निष्कर्षों से सहमति जताई। उच्च न्यायालय ने यह भी निष्कर्ष निकाला है कि पीड़िता यौन उत्पीड़न के अच्छे और बुरे पहलू को समझने की स्थिति में नहीं थी, केवल इसलिए कि पीड़िता कुछ घरेलू काम करने की स्थिति में थी, वो कुछ घरेलू काम जो थे वो सही से कर सकती थी, तो वह चिकित्सा साक्ष्य को नहीं छोड़ सकता कि पीड़िता को हल्की मानसिक अक्षमता के अक्षमता थी और यह वह यौन हमले के अच्छे और बुरे पहलू को समझने की स्थिति में नहीं थी।
ऐसा प्रतीत होता है कि आरोपी ने पीड़िता की मानसिक बीमारी का फ़ायदा उठाया था। इस तथ्य के साथ, इस फैक्ट के साथ इसकी सराहना की जानी चाहिए कि आरोपी को पीड़िता द्वारा जन्मे बच्चे का जैविक पिता पाया गया है। हाई कोर्ट द्वारा दी गई सज़ा में हस्तक्षेप करने से इनकार करते हुए justice Ashok Bhushan, justice R Subhash Reddy और जस्टिस एम आर शाह की पीठ ने कहा कि यह ध्यान देने की आवश्यकता है कि यह एक पीड़िता पर यौन हमले का मामला है, जिसका आईक्यू 62 था, बासठ था और मानसिक रूप से मंद थी और तेईस आरोपियों ने पीड़िता की मानसिक बीमारी का अनुचित लाभ उठाया है। मानसिक विकार या मानसिक बीमारी से पीड़ित व्यक्ति विशेष देखभाल, प्यार और स्नेह का हकदार है। उसका शोषण नहीं किया जाना चाहिए। इस जो मामले में, वर्तमान मामले में आरोपी ने उसकी मानसिक बीमारी, उसकी विकार का फ़ायदा उठाकर पीड़िता का शोषण किया है। इसलिए इस इस न्यायालय द्वारा उच्च न्यायालय के आरोपी को दोषी ठहराते हुए आदेश पारित किए जाने के किसी भी फैसले के खिलाफ कोई हस्तक्षेप नहीं किया गया है और उसे बरकरार रखा जाता है। यह आरोपी का कभी भी मामला नहीं था कि यह एक सहमति का मामला था। इसलिए रिकॉर्ड पर सबूतों को देखते हुए विशेष रूप से पी डब्ल्यू इलेवन और पी डब्ल्यू ट्वेंटी टू के बयान और यहाँ तक कि अन्य अभियोजन पक्ष के गवाहों के बयान पर उच्च न्यायालय ने ठीक ही देखा है कि ये धारा तीन सौ पिचहत्तर I P C के तहत आएगा और धारा तीन सौ छिहत्तर I P C के तहत आरोपी को सही दोषी ठहराया है। यहाँ तक कि धारा तीन सौ पिचहत्तर I P C के पाँचवें खंड के अनुसार एक आदमी द्वारा बलात्कार कहा जाएगा अगर उसकी सहमति के साथ जब तक, जब इस तरह की सहमति देने के समय दिमाग की अक्षमता के कारण वो प्रकृति और परिणामों को समझने में असमर्थ है जिसके लिए वह सहमति देती है। जहाँ कि यहाँ देखा गया है, यहाँ तक कि आरोपी की ओर से यह मामला नहीं है कि यह सहमति का मामला था। सबूतों पर यह स्थापित किया गया कि पीड़िता मानसिक रूप से मंद बुद्धि थी और उसका I Q sixty two था और वह यौन हमले के अच्छे और बुरे पहलू को समझने की स्थिति में नहीं थी। आरोपी ने मानसिक बीमारी और पीड़ित के कम आई I Q का फ़ायदा उठाया है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने यही डिस्कस किया कि Supreme Court upholds conviction of man accused of raping mentally ill woman. Supreme Court ने मानसिक रूप से अक्षम लड़की के साथ बलात्कार के आरोपी व्यक्ति की सज़ा को बरकरार रखा। Thanks for watching this video. और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।